अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो होपफुली आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। सो uh, so, आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ, Principle Of Superposition. इसमें थोड़ी बच्चों को कंफ्यूजन uh, रहती है कि वेक्टर्स हम क्या क्या है, Principle Of Superposition क्या है, इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है, क्यों होता है। सो, हम सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो में सीखेंगे। सो, सबसे पहले इसमें हम सीखेंगे ये कि Principle Of Superposition क्यों चाहिए, बाद में सीखेंगे Principle Of Superposition क्या है, एंड लेटर ऑन सीखेंगे Principle Of Superposition को हम इस्तेमाल कैसे करते हैं। ठीक है, so welcome to the Hopkins family. So let's get directly to the topic. So Principle Of Superposition, तो लाइक uh, अगर मैं आपको सिंपल एक सिचुएशन दूंगा, वेरी इजी सिचुएशन। यहाँ पे एक चार्ज है Q1 का चार्ज एंड मैंने इसको पॉजिटिव माना, एंड यहाँ पे एक और चार्ज है Q2 का चार्ज, ठीक है, एंड इसको भी मैंने पॉजिटिव माना। अकॉर्डिंग टू कूलम्ब्स लॉ ये एक दूसरे पर रिपल्सिव फोर्स एक्सर्ट करेंगे, repulsive force because of having same polarity, because दोनों सेम चार्जेस, सेम पोलैरिटी के चार्जेस है, मतलब दोनों पॉजिटिव चार्जेस है। एंड अकॉर्डिंग टू कूलम्ब जो ये फोर्स एक दूसरे पे अप्लाई करेंगे, let us say F one two force on one due to two is equal to होगा force on two due to one magnitude wise. ठीक है, मैग्नीट्यूड वाइज दोनों बराबर होंगे, जितना ये वाला इस पे रिपल्सिव फोर्स एक्सर्ट करेगा उतना ही ये वाला उस पे रिपल्सिव फोर्स एक्सर्ट करेगा। Is that okay? And वो कितना होगा, वो होगा K times Q one Q two divided by R square, इनके दरमियान की जो गैप है उसकी डिस्टेंस का स्क्वायर, ये आर स्क्वायर वही है। ठीक है, अब मैंने यहाँ पे आर नहीं दिखाया because later मुझे वेक्टर का इस्तेमाल करना है। Let's say ये Q1 का एंड ये Q2 है एंड इनके दरमियान की डिस्टेंस को मैंने आर बोला, कितना बोला मैंने, इनकी दरमियान की डिस्टेंस को आर मैंने बोला एंड उसका स्क्वायर, एंड ये दोनों इक्वल फोर्सेस होंगे, मैग्नीट्यूड वाइज ये बराबर होंगे, डायरेक्शन वाइज ये अपोजिट होंगे। Is that okay? अब देखो मैं आपको थोड़ी अब सिचुएशन कॉम्प्लिकेट करूंगा। Let us से अब मैंने यहां पे काम किया, अब मैंने यहां पे एक और चार्ज को इंट्रोड्यूस किया, ये मैंने Q3 का चार्ज बोला एंड ये भी मैंने पॉजिटिव चार्ज बोला। अब कोई मुझसे पूछ रहा है कि जो net force, what is the net force, net force on Q1, कोई मुझसे पूछ रहा है कि अब मुझे बता दो, अब मुझे बता दो कि जो Q1 का चार्ज है उस पर, एक सेकंड सॉरी, हाँ, उस पर नेट पे कितना फोर्स, मतलब टोटल में कितना फोर्स उस पर अप्लाई हो रहा है। तो सबसे पहले जो Q1 का चार्ज है उस पर पहले Q2 का चार्ज फोर्स अप्लाई कर रहा था, एक रिपल्सिव फोर्स था, वो इस डायरेक्शन में होगा। एंड अब Q3 भी आ गया, Q3 भी आ गया ना, अब वो अब इस पे फोर्स अप्लाई करेगा, कौन सा फोर्स होगा, वो भी रिपल्सिव फोर्स होगा। ठीक है, सो let us से मैं ये वाला फोर्स मानूंगा, ये वाला फोर्स मैं मानूंगा force on one due to two, इस वाले पे force due to this one, and इसी पे फोर्स होगा Q3 की तरफ से, वो ये वाला मैं मानूंगा force on one due to three. Is that okay? अब सिचुएशन कैसी बन गई हमारे पास, अब ये वाला Q1 का चार्ज है, एक वाला फोर्स यहां से है एंड दूसरा वाला फोर्स यहां से है।
Is that okay? Net में कितना फोर्स फील करेगा, वहीं पे हमें सुपरपोजिशन का इस्तेमाल करना है, वहीं पे, यहीं पे हमें सुपरपोजिशन का इस्तेमाल होता है। Principle Of Superposition बोलता है कि अगर किसी पार्टिकल पे, किसी पार्टिकल पे दो या दो से ज्यादा फोर्सेस एक्सर्ट कर रहे हैं साइमल्टेनियसली, किसी पार्टिकल पे या किसी चार्ज पे दो या दो से ज्यादा, अभी दो की बात हो रही है, पहले दो को समझते हैं। अगर यहां पे एक पार्टिकल है, कोई चार्ज है, इस पे दो फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, एक ये वाला फोर्स एंड दूसरा ये वाला फोर्स, डजंट मैटर किस डायरेक्शन में है, जो वो चार्ज होगा वो कितना फोर्स फील करेगा नेट में, वो होगा, यानी फोर्स नेट कितना फोर्स फील कर रहा है कौन, Q1 का चार्ज, वो होगा force on one due to two plus force on one due to three. लेकिन ये वाला कौन सा सम है वहां पे लिखो कॉपी में, ये है वेक्टर सम। क्या है ये? वेक्टर सम। ये सिंपल सम नहीं है, ये सिंपल सम नहीं है। मतलब अगर ये दो न्यूटन का फोर्स होगा एंड ये तीन न्यूटन का फोर्स होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना कि two plus three is equal to five newton उतना फोर्स ये चार्ज Q1 feel करेगा, नहीं, ये तो अलजेब्रिक सम है। लेकिन since force is a vector quantity, वहां पे हमें अलजेब्रिक के रूल्स यूज नहीं करने होते हैं, हमें वेक्टर के स्पेसिफिक रूल्स जहां पे हमें triangle law, parallelogram law, polygon law इस्तेमाल होता है। Is that okay? And वहां पे एक फॉर्मूला भी है जो हम आगे जाके सीख लेंगे। अगर आपका इलेवेंथ ज्यादा वीक है, लेकिन जिसका इलेवेंथ का थोड़ा वेक्टर्स पता है तो उसको तो पता होगी formula root of A square plus B square plus two A B cos of theta, अगर आपको रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, ठीक है। आराम से सीखेंगे, सब चीजें सीखेंगे, ठीक है। सो ये जो फोर्स होगा ये क्या होगा, ये वेक्टर सम होगा। सबसे पहले ये कॉपी में लिखो कि ये वेक्टर सम है, ये सिंपल सम नहीं है, ये सिंपल सम नहीं है। एंड हम अभी सीखेंगे कि वेक्टर सम कैसे निकालते हैं, वेक्टर सम कैसे निकालते हैं। Let us से इन दो के दरमियान का एंगल थीटा है, ऑब्वियसली यहां पे भी इनके दरमियान का एंगल होगा थीटा, ठीक है, मैंने थीटा माना इनके दरमियान का एंगल। अब देखो ये जो वेक्टर है यहां से देखो, फिजिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है सब आपको पता होनी चाहिए। अगर आप यहां से, यहां से इस पॉइंट तक जा रहे हो, इस पॉइंट से बी, इसको मैं बी मान रहा हूं, इसको मैं ए मान रहा हूं, ए से बी की तरफ जा रहे हो, ये डिफरेंट है, ये टोटली डिफरेंट है अगर आप बी से ए की तरफ आ रहे हो। लाइक सिंपल भी है, अगर आप एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन जा रहे हैं ये टोटली डिफरेंट है अगर आप उसी पोजीशन से इस पोजीशन में आ रहे हो, ठीक है। फिजिक्स में अगर आप एक्स एक्सिस में मूव कर रहे हो along x axis, it is totally different if you move along negative x axis, ठीक है। उसी तरीके से देखो ये जो आराम से देख लो, अब मैं ये जो टू की तरफ से वेक्टर मैं यहां पे मान लूंगा, ये वाला वेक्टर, यानी आर, इसको मैं मानूंगा आर वन टू, क्या मानूंगा R one two, is that okay. इसको टू बोलते हैं, इसको फ्रॉम बोलते हैं। टू ये गया वन की तरफ, क्यू वन चार्ज की तरफ, कहां से आ गया टू की तरफ, टू, टू से आ गया। एंड ये वाला वेक्टर, इस वाले वेक्टर को मैंने बोला आर वन थ्री, वन की तरफ गया, कहां से आ गया, थ्री की तरफ से। अब ये जो दोनों वेक्टर्स है पूरा ध्यान रख लेना। वेक्टर में हमारे पास एक कॉन्सेप्ट है, बिकॉज ये टोटली वेक्टर का टॉपिक है एक्चुअली। वेक्टर में हमारे अगर पास, अगर आपके पास कोई भी वेक्टर है, हम इसको लिखते हैं, एक तो उसके पास मैग्नीट्यूड होता है एंड उसके पास डायरेक्शन होती है, इसको मॉड बोलते हैं, इसको डायरेक्शन बोलते हैं, ये यूनिट वेक्टर होता है। Is that okay? Okay. यहां पे ये जो आर वन टू है, मैं इसको लिखूंगा आर वन टू का मैग्नीट्यूड क्या है एंड आर वन टू की डायरेक्शन क्या है। उसी तरीके से आर वन थ्री वेक्टर को मैंने लिखा, आर वन थ्री का मैग्नीट्यूड कितना है एंड आर वन थ्री की डायरेक्शन क्या है। Is that okay? Okay. अब हम देखेंगे कि ये जो force on one due to two F one two कितना है एंड बाद में देखेंगे एफ वन थ्री कितना है। अब सीख लेते हैं। ये जो एफ वन टू होगा, एफ वन टू होगा वो होगा K times Q one Q two divided by इनके दरमियान की डिस्टेंस। इनके दरमियान की डिस्टेंस कितना है, आर वन टू वेक्टर का मैग्नीट्यूड, आर वन टू वेक्टर का मैग्नीट्यूड। सो इसको मैं लिखूंगा आर वन टू वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर एंड उसकी डायरेक्शन क्या होगी, आर वन टू की डायरेक्शन होगी। अब तो ऑब्वियसली वो रिपल्सिव फोर्स है, देखो आर वन टू वेक्टर की डायरेक्शन ये है, ठीक है, सो एफ वन टू की भी वही डायरेक्शन है। उसी तरीके से जो एफ वन थ्री है, F one three force on one due to three, वो कितना होगा, K times Q one Q three divided by R one three vector का जो मैग्नीट्यूड है उसका स्क्वायर इंटू आर वन थ्री की डायरेक्शन। Is that okay? अब सो नेट फोर्स कितना होगा, अब जो नेट फोर्स वो फील करेगा कौन, क्यू वन जो नेट फोर्स फील करेगा वो होगा इनका वेक्टर सम। क्या होगा इनका वेक्टर सम, ध्यान रख लेना। मैं लिखूंगा के टाइम्स, अब देखो अच्छा पूरा लिखूंगा पहले, Q one Q two divided by R one two उसका मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इंटू आर वन टू की direction plus K times Q one Q three divided by R one three vector उसके मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इंटू आर वन थ्री की डायरेक्शन। Is that okay? अब देखो वहां से मैं कुछ कॉमन चीजें निकालूंगा, के टाइम्स क्यू वन बाहर आएगा, के भी बाहर आएगा, क्यू वन भी बाहर आएगा। अब ध्यान रख लेना, अब यहां से बचेगा क्या, Q two divided by R one two के मैग्नीट्यूड का square plus Q three divided by R one three उसके वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इंटू आर वन थ्री की डायरेक्शन, यहां पे आर वन टू की डायरेक्शन भी है। सो, इनके वेक्टर सम होगा, इनका वेक्टर सम होगा। अब मैं यहां पे एक रिलेवेंट एग्जांपल लूंगा, एक रिलेवेंट एग्जांपल लूंगा जहां से आपको समझ आ जाएगा। जैसे यहां पे मैं मान के चलता हूं ये जो एफ, ये जो एफ वन टू है, ये वाला एफ वन टू फोर्स है, ये मैं मान के चल रहा हूं ये दो न्यूटन का फोर्स है। कितने न्यूटन का, चलो फोर न्यूटन का फोर्स है। कितना है ये, फोर न्यूटन का फोर्स। एंड यहां पे ये वाला तीन न्यूटन का फोर्स है एंड इनके दरमियान का एंगल लेट से सिक्सटी डिग्री का एंगल है। कितने डिग्री का एंगल है, सिक्सटी डिग्री का एंगल। अब जो ये नेट फोर्स फील करेगा, ध्यान रख लेना, वो होगा This vector plus this vector, मतलब अगर मैं इसको मानूँगा एफ वन वेक्टर एंड इसको मानूँगा एफ टू वेक्टर, वो होगा F one vector plus F two vector. इसको निकालते कैसे हैं? इसको निकालते हैं root of F one square plus F two square plus twice F one F two cos of theta. अब देखो यहाँ पे हमारे पास दो फोर्सेस है, एक तो एफ वन टू फोर्स था and F one three force है। अब जो नेट फोर्स फील होगा वो कितना होगा, वो कितना होगा, वो होगा root of F one two का स्क्वायर प्लस एफ वन थ्री का square plus twice F one F two, F one two sorry यहाँ पे F one F two F one F three cos of theta. Okay, ये है फार्मूला। अब देखो यहाँ पे हमारे पास सिचुएशन में फोर न्यूटन का फोर्स एक था एंड तीन न्यूटन का फोर्स एक था। अब देखो नेट में वो कितना फोर्स फील करेगा। फार्मूला हमें यही इस्तेमाल करनी पड़ेगी, ये इस्तेमाल करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है करना फोर प्लस थ्री सेवन, ठीक है। सो एक को मैं एफ वन मान रहा हूं या F one two, okay, four square plus three square plus twice four into three into cos of, मैंने कितना एंगल माना इनके दरमियान का angle sixty degree, cos of sixty, cos of sixty कितना होगा वन बाई टू, ठीक है। अब वो क्या निकल के आएगा, एफ नेट क्या आएगा, वो आएगा sixteen plus nine, since cos of sixty is one by two, उसका वन बाई टू यहां से खत्म हो जाएगा, four three twelve, is that okay. अब देखो ये twenty sixteen plus nine is twenty five and वहां से thirty five and thirty seven, root of thirty seven, जो एफ नेट होगा वो रूट ऑफ थर्टी सेवन होगा, ठीक है। ये ऑलमोस्ट सिक्स पॉइंट समथिंग आएगा। अब देखो पहले आया था फोर प्लस थ्री सेवन, अगर सिंपल सम करेंगे four plus three seven newton, लेकिन जो आंसर आया वो सिक्स पॉइंट समथिंग आया, ठीक है, सेवन नहीं आया। Is that okay? सो यही है क्या principle of superposition. Principle of superposition को मैं अब आप सम, समझ गए होंगे कि क्यों हमें इस्तेमाल होता है। जब आपका एक चार्ज होगा उस पर दो फोर्सेस अप्लाई हो रहे हैं, अब जो उस पर नेट फोर्स होगा वो वेक्टर सम होगा। क्या होगा? Vector sum of F one two and F one three. Is that okay? ऐसा नहीं करना कि सीधे सम करना। फॉर्मूला है आपके पास, जब आपको दोनों फोर्सेस पता चलेंगे एंड आपको एंगल भी पता चलेगा, जब आपको फोर्स भी पता चल गए, एंगल भी पता चल गया, तो यहां से फॉर्मूला इस्तेमाल ऐसे कर लो, F one two square plus F one three square plus, इसको हम इजी भी लिख सकते हैं, A square plus B square plus two A B cos of theta. इसका मैग्नीट्यूड भी पता होगा, इसका मैग्नीट्यूड भी पता होगा, इसका भी पता होगा, इसका भी पता होगा, इसका सब चीजें पता है, एंड वहां से आप नेट फोर्स निकाल सकते हो, ठीक है। अगर आप एग्जाम के लिए मतलब कैसे लिखना है तो ऐसे ऐसे लिख लेना एग्जाम में, जो नेट फोर्स होगा वो ऐसे लिख लेना, बाद में एफ वन टू को ऐसे लिखना, एफ वन थ्री को ऐसे, बाद में इनको सब्स्टिट्यूट कर देना एंड ऐसे Principle Of Superposition एग्जाम में लिख लेना। Is that okay? जो ट्वेल्थ का बोर्ड्स एग्जाम होता है वहां पे आप ऐसे लिख सकते हो। अब आप ये चीज समझ लो कि आप दो ही चार्जेस तो नहीं हो सकते ऑलवेज।
मत होंगे दो ही चार्जेस ऑलवेज। हो सकता है आपके पास तीन चार पांच छह सात even n number of charges हो सकते हैं अराउंड इस Q1, एंड वो इस पे फोर्स अप्लाई करेंगे, वो इस पे फोर्स अप्लाई करेंगे, तब जाके इस Q1 पे कितना फोर्स फील होगा, ये कितना फोर्स फील करेगा नेट में। दो ही चार्जेस नहीं है आप जो इस पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, बल्कि n number of charges around that charge है जो इस Q1 पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। अब मुझे यह सीखना है कि वो Q1 का चार्ज जो है वो कितना फोर्स फील करेगा, नेट में कितना फोर्स फील करेगा उन ऑल चार्जेस की वजह से। अब ऑब्वियसली एक तो पहले हमारे पास दो थे, उनका वेक्टर सम, अब तीसरा भी आएगा, ठीक है, फिर फोर्थ वाला फोर्स आएगा, फिर फिफ्थ वाला फोर्स आएगा। अब जो नेट फोर्स फील होगा वो vector sum of all the forces होगा, vector sum of all the forces, vector sum of individual forces. पहले एक निकालो, फिर दूसरा फोर्स निकालो, फिर तीसरा फोर्स निकालो, फिर फोर्थ वाला फोर्स निकालो, एंड बाद में उनका वेक्टर सम कर लो, वो होगा net force on the Q1 charges due to the all other charges. ठीक है, हम पहले सिचुएशन बनाते हैं, बाद में उसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन लिखते हैं। Is that okay? अब देखो कैसे करते हैं ये चीज। देखो सारी चीजें यहां से अब चलेंगी, ठीक है, अब यहां से, यहां से आ जाएगी। ओके सी, अब यहां से एक और चार्ज मान के चलते हैं, ठीक है, यहां पे Q4 है, वो भी मैंने पॉजिटिव ही माना, फिर यहां पे माना Q5, वो भी मैंने पॉजिटिव माना, यहां से माना Q6, वो भी पॉजिटिव, उसी तरीके से यहां पे Qn का चार्ज है वो भी पॉजिटिव है, ठीक है। उसी तरीके से ये जो वेक्टर है, ये वाला वेक्टर, उसको मैं मानूंगा R14 वेक्टर, इस वाले को मैं मानूंगा R15 वेक्टर, इस वाले को मैं मानूंगा R16 वेक्टर, इस वाले को मैं मानूंगा आ, ये एग्जैक्टली उस पॉइंट तक है R1n वेक्टर, ठीक है ना। अब देखो ये जो इस, इस बारी जो सिचुएशन है, अब इस बारी ये जो सिचुएशन है, F जो Q1 का चार्ज है वो कितना फोर्स फील करेगा, vector sum of all the forces, vector sum of all the forces. अब देखो इस बारी Q12 ने F12 है, F13 है, F14 होगा इस डायरेक्शन में, F14 होगा इस डायरेक्शन में, F15 होगा इस डायरेक्शन में, F15 होगा इस डायरेक्शन में, F16 होगा इस डायरेक्शन में, F16 होगा इस डायरेक्शन में, उसी तरीके से F17, उसी तरीके से F1, F1n होगा इस डायरेक्शन में। अब जो नेट फोर्स फील करेगा इस बारी चार्ज वो होगा vector sum of all the forces. अब इस बारी तो दो ही थोड़ी है, F14 होगा प्लस F15 होगा plus dash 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 F1n होगा। Is that okay? पहले F12 था एंड F13 था, उनका वेक्टर सम मैंने लिया, लेकिन अब एक और फोर्स आ गया, उसका वेक्टर सम भी ऐड करूंगा, एंड F15 उसी तरीके से n नंबर ऑफ फोर्सेस है। अब देखो यहां पे स्टूडेंट्स इस बारे फिर कंफ्यूज होते हैं, इसको सॉल्व कैसे करेंगे। पहले इन दो को सॉल्व करो, पहले इन दो को वेक्टर एडिशन से सॉल्व करो, root of F12 square plus F13 square plus twice F1 F2 F1 F3 cos of theta, बाद में वहां से उसको इसके साथ, या अब बाद में इन दो का सम निकालो, बाद में one, one six and one seven का, फिर वन एट वन नाइन का, उसी तरीके से आगे जाके आखिर में आपको एक ही आएगा। ओके, अब देखो इसको हम लिखते कैसे हैं, अब पूरा ध्यान रखना। अब होपफुली आपको वो वेक्टर्स का आइडिया होगा, वेक्टर में को मैंने मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन में लिखा। जो एफ वन टू का फोर्स होगा वो क्या होगा, K times Q one Q two divided by R one two vector का जो मैग्नीट्यूड है उसका स्क्वायर एंड आर वन टू की डायरेक्शन। उसी तरीके से अब ये वाला force K times Q one Q three divided by R one three vector का मैग्नीट्यूड है उसका स्क्वायर एंड आर वन थ्री की डायरेक्शन। उसी तरीके से जो एफ वन फोर है Q one Q four divided by K times R one four का जो वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड का स्क्वायर एंड आर वन फोर की direction. Okay, plus K times Q one Q five divided by R one five के वेक्टर के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आर वन फाइव की direction plus dash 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 plus K times Q one Q N divided by R one N के वेक्टर का मैग्नीट्यूड का स्क्वायर इंटू आर वन एन की डायरेक्शन। Is that okay? इनका वेक्टर सम होगा जो इस एफ क्यू वन का जो चार्ज है उसको नेट में फोर्स फील होगा। ओके, अब देखो इसको थोड़ा हम शॉर्ट में लिखते हैं। देखो के कॉमन निकालते हैं, क्यू वन भी कॉमन निकालते हैं, K Q one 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 सब में है। ओके, अंदर क्या बचेगा, अब ध्यान रख लेना, Q two divided by R one two के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आर वन टू की डायरेक्शन प्लस ध्यान रख लेना Q three divided by R one three के मैग्नीट्यूड का स्क्वायर आर वन थ्री की direction plus dash dash dash. अब मैं वो सारे नहीं लिखूंगा, अब आखिरी वाला लिखूंगा Q N divided by R one N उसका स्क्वायर आर वन एन की डायरेक्शन। Is that okay? अब देखो यहां पे मैं एक और नोटेशन इस्तेमाल करूंगा, के टाइम्स क्यू वन। ओके, इसको हम समेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? समेशन। मैं इस, मैं इस टू, यहां पे टू है, यहां पे थ्री है, यहां पे थ्री है, अब यहां पे वन है, यहां पे वन है, यहां पे वन है, इसके बदले में लिखूंगा, देखो पूरा ध्यान रख लेना, आर वन आई, क्या लिखूंगा अभी सीखोगे, आर वन आई, ऊपर लिखूंगा क्यू आई, वेयर I जो रन करेगा फ्रॉम टू टू एन। पूरा देख लो, इसको समेशन बोलते हैं। जो आई का वैल्यू है वो टू से स्टार्ट होगा, three four five six seven N up to N, and यहां पे जो आई है पहले वन देंगे, पहले टू देंगे बिकॉज टू से ही स्टार्ट हो रहा है। ये क्या बनेगा, Q two divide by R one two, यहां पे सॉरी मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, ओके, एंड आर यहां पे बचेगा क्या, R one into I, R one I cap. पूरा देख लो, अब पूरा समझ लो।
क्यू आई के बदले क्या देंगे, टू देंगे, ये बन गया Q two divide by R one two, because I के बदले टू देना है, आर वन टू वेक्टर का स्क्वायर इंटू आर वन टू का कैप आ गया ये वाला। फिर टू के बाद क्या आएगा, थ्री आएगा, so Q three divide by R one three का स्क्वायर आर वन थ्री की डायरेक्शन आ गया ये वाला। फिर क्यू फोर, बिकॉज आई का वैल्यू अब टू दिया, थ्री भी दिया, फोर आएगा, उसी तरीके से फोर वाला बचेगा, उसी तरीके इसका एन वैल्यू आखिर वाला एन है, ठीक है। सो अब ये वाला आई के बदले क्या देने हैं, एन, तो इसके बदले Q N divide by R one N का स्क्वायर, आर वन एन का स्क्वायर, आर वन एन की डायरेक्शन, आर वन एन की डायरेक्शन। Is that okay? ये है एफ नेट, ये क्या है आपका F net, F net force जो इसको क्या है, ये ये वेक्टर सम है। मुझे पता है जिनका इलेवेंथ थोड़ा थोड़ा वीक है, जिनका इलेवेंथ वेक्टर्स थोड़ा वीक है, उसको थोड़ा ये टफ लगता है। ओके, Principle Of Superposition, इसमें यही टॉपिक थोड़ा चैलेंजिंग है ट्वेल्थ में, ये तो चैलेंजिंग नहीं है, अब ज्यादा वेक्टर इस्तेमाल होता है। ओके, लेकिन बहुत ईजी है। अगर आपके पास एक चार्ज है, दो फोर्स पे फील करे, जो नेट फोर्स होगा वो वेक्टर सम होगा। वेक्टर सम ऐसे नहीं है कि two plus two is four, three plus two is five, six plus two is eight, ऐसा नहीं है। वहां पे सीधे फार्मूला, अगर आपका एक का वैल्यू सिक्स है, दूसरे का वैल्यू थ्री है, सो नेट फोर्स कैसे निकालते हैं, root of six square plus three square plus two into six into three into cos of the angle between the two vectors, उसी से वेक्टर सम निकालते हैं। Is that okay? अब मैंने अब मैंने बोला कि ये जो क्यू वन का चार्ज है, ऐसा नहीं है कि आप इसको दो ही फोर्स, दो ही चार्जेस फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, हो सकता है वहां पे बहुत सारे चार्जेस हो, वो इस पे फोर्स अप्लाई करेंगे। अब जो नेट फोर्स होगा वो होगा vector sum of all the forces, वो होगा vector sum of all the forces. इसका this one plus this one plus this one plus this one plus this one, इनका वेक्टर सम, सिंपल सम नहीं है, फिर से बता रहा हूं सिंपल सम नहीं है। ओके, पहले दो का वेक्टर सम निकालो, वहां से फिर दो का वेक्टर सम निकालो, फिर दो का वेक्टर सम निकालो, उसी तरीके से आगे जाके आपको इजी आएगा। इसमें एग्जाम्पल्स हम इजी, मतलब इजी ही मिलते हैं, इजी क्या मतलब कि अच्छे से सॉल्व कर पाते हैं, अपना मेथड यूज करते हैं, ठीक है। अब हम इसकी एग्जाम्पल्स लेते हैं, वहां से आपको पूरा समझ आ जाएगा कि ये वेक्टर सम वगैरह, ये स्केलर सम कुछ बोल रहा है सर, ठीक है, ये सब कुछ समझ आ जाएगा अच्छे से। Is that okay? पहले मैं इसको हटा देता हूँ। ओके, सॉरी सिंस वीडियो बहुत लंबा हो गया, ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री मिनट्स का वीडियो है, तो इसकी जो एग्जांपल्स है वो हम आगे जाके लेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में लेंगे इसकी सारी एग्जांपल्स, वहां से अच्छे से समझ आ जाएगा। ओके देना, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।